Hello friends, welcome to SEEKHSHA। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं सभी लोग अच्छे होंगे, सुरक्षित होंगे और घर पे ज़ोरों शोरों से पढ़ाई कर रहे होंगे। पढ़ाई करते रहना है, ठीक है। देश को ज़रूरत है आप जैसे ऑफिसर्स की, ये बात याद रखनी है, ठीक है। तो किसी भी वजह से हम आप लोगों को लूज़ नहीं कर सकते, चाहे वो हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू हो या फिर आपका पेपर नहीं क्लियर हुआ क्योंकि आपने तैयारी नहीं करी, दोनों चीज़ें नहीं होनी चाहिए। Indian polity पर MCQs डिस्कस करेंगे। बड़े टाइम से बच्चे कह रहे थे सर जो British के अंडर, जो कंपनी के अंडर, ईस्ट इंडिया कंपनी के अंडर या ब्रिटिशर्स के अंडर जो एक्ट्स पास हुए थे उससे रिलेटेड भी डिस्कस कर लो MCQs। तो अब आने वाले दो तीन वीडियोज़ में ऐसा कुछ करेंगे कि सारे एक्ट्स में से MCQs करेंगे। तो जब हमारी ये तीन चार वीडियोस ख़त्म हो जाएंगी जो आने वाली हैं, इस वीडियो को इंक्लूड करते हुए आपके ऑलमोस्ट सारे जो कॉन्स्टिट्यूशनल एक्ट्स हैं, जो ईस्ट इंडिया कंपनी या फिर British इंडिया आफ्टर 1858 जो भी एक्ट्स पास हुए वो ऑलमोस्ट आपके सारे कवर हो जाएंगे इन क्वेश्चंस के थ्रू। ओके, चलिए तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, पांच क्वेश्चन देखेंगे वीडियो में। प्रोसेस आपका वही रहेगा, क्वेश्चन आपके सामने आएगा, मैं आपको क्वेश्चन समझाऊंगा, उसके बाद आपने उसको आंसर करने की कोशिश करनी है, then we'll see the solution, ठीक है। फिर आपने वीडियो को पॉज करके पहले खुद से आंसर करना है, फिर हम आंसर देखेंगे, ठीक है ना। चलिए तो पहला क्वेश्चन ये रहा। सबसे पहला सवाल, consider the following statements about the regulating act of 1773। 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट से सवाल पूछा जा रहा है। पहला स्टेटमेंट कहता है कि इस एक्ट ने सुप्रीम कोर्ट की एस्टैब्लिशमेंट की बात कर दी, Supreme Court of Justice at Calcutta, ठीक है। लोकेशन भी इंपॉर्टेंट है कि क्या ये लोकेशन सही है। हो सकता है कि सुप्रीम कोर्ट की तो बात कर दी हो पर लोकेशन कोई और हो। तो क्वेश्चन में आपने ये भी चीज़ समझने की कोशिश करनी है, जब स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन आता है तो उसमें आपने क्या-क्या देखना है, ठीक है, क्योंकि पेपर में एक्साइटमेंट हो जाती है, यार 1773 वाला एक्ट तो मैंने बड़े अच्छे से रटा था, मैं तो ये क्वेश्चन उखाड़ दूंगा, ठीक है। तो कई चीज़ें हम मिस कर जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, कहीं बच्चा अगर पढ़ रहा है the act provided for establishment of a Supreme Court, उसने बस यहीं तक पढ़ा एक्साइटमेंट में, आगे उसने पढ़ा नहीं, आगे उसने देखा नहीं कि भाई कैलकाटा लिखा है, दिल्ली लिखा है, बॉम्बे लिखा है, मसूलीपट्टनम लिखा है, क्या लिखा है, ठीक है ना, ये भी मैटर करेगा, तो ये भी चीज़ चेक करनी है। दूसरा कहता है कि लॉर्ड विलियम बेंटिक जो है वो पहले गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बने, ठीक है। तो पहले गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल की बात रेगुलेटिंग एक्ट 1773 ने की, ये स्टेटमेंट पूछना चाह रहा है। दूसरा ये पूछना चाह रहा है कि क्या वो लॉर्ड विलियम बेंटिक थे, अगर ऐसा हुआ तो, ठीक है। तो ये दो चीज़ें पता होनी चाहिए। अब इस स्टेटमेंट में, इन दो स्टेटमेंट में कौन सा करेक्ट है आपको बताना है। One only, two only, both one and two and D neither one nor two, ठीक है। ये क्वेश्चन जो है सिर्फ epfo के लिए बच्चों को काम नहीं आएंगे। अगर आप यूपीएससी सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हो वहाँ पे काम आएंगे, अगर आप स्टेट सर्विसेज की तैयारी कर रहे हो वहाँ पे काम आएंगे, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आपका कोई दोस्त है, आपका कोई फ्रेंड है, आईएएस की तैयारी कर रहा है, सिविल की तैयारी कर रहा है, उसके साथ वीडियो शेयर करो, उसको बहुत अच्छे लगेंगे ये क्वेश्चन, ठीक है ना। और epfo के लिए तो है ही इंपॉर्टेंट। ओके, सीडीएस का एग्जाम है उसके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, अगर जो कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज का या यूपीएससी का और कोई एग्जाम दे रहे हो, सीएपीएफ का एग्जाम दे रहे हो, सबके लिए ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चंस। ओके, तो आंसर देखो यहाँ पर क्या होगा, आंसर होगा, देखो पहला स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है, दूसरा स्टेटमेंट गलत है, तो ऑप्शन होगा ए। अब जैसे मैंने आपको बताया पहला स्टेटमेंट क्यों करेक्ट है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की बात हो गई थी और कैलकाटा में ही हुई थी। अगर कैलकाटा की जगह यहाँ पर उसने बॉम्बे या दिल्ली लिख दिया होता तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाता। दूसरा स्टेटमेंट क्यों गलत है, regulating act of 1773 ने गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बनाने की बात की। पहले क्या होता था, गवर्नर होता था बंगाल का, मद्रास का, बॉम्बे का। अब क्या हो गया, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल हो गया, ठीक है। और बाकी के जो मद्रास और बॉम्बे वगैरह के जो गवर्नर हैं वो बंगाल वाले गवर्नर के सबॉर्डिनेट हो गए, ठीक है, उससे नीचे आ गए वो। अब गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बन गया। लेकिन स्टेटमेंट गलत क्यों है, क्योंकि लॉर्ड विलियम बेंटिक नहीं थे गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल पहले, वो कौन थे, वॉरेन हेस्टिंग थे। अब लॉर्ड विलियम बेंटिक उसने जानबूझ करके डाला है, क्योंकि जब हम बात करते हैं गवर्नर जनरल की तो तीन चीजें आती हैं। फर्स्ट गवर्नर ऑफ बंगाल, ठीक है, एक आता है फर्स्ट गवर्नर ऑफ बंगाल, फिर एक आता है first governor general of Bengal, ठीक है, first governor general of Bengal, और फिर एक आता है first governor general of India, ठीक है। तो जो लॉर्ड विलियम बेंटिक है ये आपके पहले गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया हैं, और पहले गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कौन है, वो है वॉरेन हेस्टिंग। होमवर्क आपका क्या है जो आपने कमेंट सेक्शन में बताना है कि फर्स्ट गवर्नर ऑफ बंगाल कौन था, ठीक है ना। तो आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा। अब 1773 के एक्ट से रिलेटेड और इंपॉर्टेंट प्रोविजंस देख लेते हैं। ये एक्ट क्यों इंपॉर्टेंट था सबसे पहले ये पता होना चाहिए। यूपीएससी के अगर आप पिछले सालों के पेपर उठाते हो तो कई बार ये सीधा सीधा स्टेटमेंट यही डाल देते हैं कि the act of 1773 was important because of this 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 this, ठीक है। क्यों इंपॉर्टेंट था? क्योंकि इस एक्ट के थ्रू पहली बार British सरकार ने जो कंपनी थी, जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी, जो हिंदुस्तान में अब ट्रेड भी कर रही थी और कंट्रोल भी था जिस कंपनी के पास, उसको कंट्रोल कर सके और उसको रेगुलेट कर सके। तो ईस्ट इंडिया कंपनी को कंट्रोल और रेगुलेट करने के लिए वहां की पार्लियामेंट ने, ब्रिटेन की पार्लियामेंट ने पहली बार एक कानून बनाया। ये पहला स्टेप था। दूसरा, ये जो एक्ट था इसने पहली बार कंपनी के फंक्शंस को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, एक पॉलिटिकल फंक्शन और एक एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन। ओके, दूसरा, तीसरा, it laid the foundation of central administration in India. Central administration कैसे? अभी तक गवर्नर ऑफ बंगाल बंगाल देख रहा था, गवर्नर ऑफ मद्रास मद्रास देख रहा था और बॉम्बे वाला बॉम्बे देख रहा था। तीनों इंडिपेंडेंट थे, तीनों में कोई सुपीरियर नहीं था, कोई इंफीरियर नहीं था। अब क्या हो गया, regulating act of 1773 में गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल जो है वो सुपीरियर हो गया और बाकी जो दो हैं वो सबॉर्डिनेट हो गए, बॉम्बे और मद्रास वाले। तो सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन की फाउंडेशन ले हो गई। और हम कहते हैं कि जब 1773 से ये जो फाउंडेशन ले होनी शुरू हुई, ये अपनी पीक के ऊपर कब पहुंचेगी, ये सेंट्रलाइजेशन जो टेंडेंसी अभी शुरू हुई है ये अल्टीमेटली कब पीक पर पहुंच जाएगी, ये पहुंच जाएगी charter act of 1833 में। charter act of 1833 में ये अपनी पीक के ऊपर पहुंच जाएगी जब गवर्नर ऑफ बंगाल को गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बना दिया जाएगा। सारी की सारी कानून बनाने की जो शक्तियां हैं वो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया के पास चली जाएंगी, वो भी अभी हम देखेंगे, ठीक है ना।
अब फीचर्स क्या थे इस एक्ट के? सबसे पहले गवर्नर ऑफ बंगाल को गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बना दिया और इस गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल को एक एग्जीक्यूटिव काउंसिल दिया गया जिसमें चार लोग होते थे जो इसको असिस्ट करते थे, ठीक है। और पहला गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग्स, ओके, ना कि विलियम बेंटिक। ऑलराइट, एंड जो बॉम्बे और मद्रास के गवर्नर थे उनको सबॉर्डिनेट कर दिया गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के, ये ऑलरेडी मैं आपको समझा चुका हूं। ऑलराइट, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट बनाने की बात हो गई कि एक सुप्रीम कोर्ट बनाएंगे और कहां पर बनेगा? कैलकाटा में बनेगा 1774 में। और ये जो सुप्रीम कोर्ट था इसमें कहा गया कि एक चीफ जस्टिस होगा और तीन जजेस होंगे, ठीक है। पहला चीफ जस्टिस जो थे वो कौन थे? लॉर्ड इम्फी। लॉर्ड इम्फी जो थे इस सुप्रीम कोर्ट के जो 1773 के एक्ट में बना उसके चीफ जस्टिस बने, ठीक है। इस एक्ट में ये भी देखा गया, पिछले कुछ सालों में ये देखा गया कि जो कंपनी के जो सर्वेंट्स थे, कंपनी के जो काम करने वाले लोग थे, उनके अंदर करप्शन बहुत ज्यादा बढ़ गया। वो अपने खुद के ही प्राइवेट ट्रेड वगैरह में लग गए हैं, रिश्वतखोरी जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ गई है कंपनी में। तो इस एक्ट ने क्या कहा कि जो भी कंपनी के मुलाजिम हैं, जो भी कंपनी के सर्वेंट्स हैं, ना तो वो प्राइवेट ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है, ना तो वो खुद का व्यापार कर सकते हैं, और ना ही वो किसी से गिफ्ट या ब्राइब ले सकते हैं। जो नेटिव लोग हैं, जो हिंदुस्तान के लोग थे, उनसे कोई भी वो गिफ्ट एक्सेप्ट नहीं कर सकते। तो करप्शन को खत्म करने की यहाँ पर कोशिश की गई कंपनी में, ठीक है। ओवरऑल देखा जाए तो जो ब्रिटेन की सरकार थी उसने अपना कंट्रोल स्ट्रेंथन कर दिया कंपनी के ऊपर, ठीक है। कैसे? जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स थे, जो कंपनी होती है, आज भी हम कहते हैं ना बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है कंपनी के, उस समय कंपनी जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसके कोर्ट ऑफ डायरेक्टर हुआ करते थे, जो कंपनी चलाती थी, जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स कंपनी चलाते थे। तो ब्रिटेन की सरकार ने कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स को क्या कहा कि आपको हमें अपना सारा रेवेन्यू बताना है, जो भी आपके सिविल और मिलिट्री अफेयर्स चल रहे हैं हिंदुस्तान में, उसकी सारी रिपोर्ट हमें आपने बना करके देनी है। तो एक तरह से कंपनी, जो ब्रिटेन की सरकार है वो यहाँ पर अपनी स्ट्रेंथन कर रही थी, कंपनी के ऊपर जो पकड़ है उसको मजबूत कर रही थी, ठीक है जी। चलिए, तो ये था आपका 1773 का एक्ट। अब इसमें से अगर कोई क्वेश्चन आ जाता है 1773 के एक्ट में से, तो वो क्वेश्चन आपका डेफिनेटली गलत नहीं होगा, ये मेरी गारंटी है। चाहे आप सिविल सर्विसेज दे लो, चाहे आप यूपीएससी का सीएपीएफ दे लो, सीडीएस दे लो, epfo दे लो, स्टेट सर्विसेज दे लो, क्वेश्चन गलत नहीं होगा, ये गारंटी है अगर ये अच्छे से कर लोगे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। Consider the following statements about the Pitt's India Act of 1784। अब 1784 में नया एक्ट आया था पिट्स इंडिया एक्ट 1773 के बाद। तो इस एक्ट के क्या प्रोविजंस थे जिनके ऊपर स्टेटमेंट दिया गया? पहला स्टेटमेंट कहता है कि इस एक्ट ने एक बोर्ड ऑफ कंट्रोल बनाया जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का काम कंट्रोल करेगा, ठीक है।
Foundation of a centralised administration second statement कहता है। थर्ड स्टेटमेंट कहता है कि the act stated that the presidencies of Madras and Bombay were independent of the presidency of Bengal in all matters of war and peace. तो बॉम्बे और मद्रास की जो प्रेसिडेंसीज हैं वो कंप्लीटली फ्री होंगी, अगर वो किसी के साथ जंग में जाना चाहती हैं या किसी के साथ समझौता करना चाहती हैं तो वो कंप्लीटली फ्री होंगी और उनको बंगाल के गवर्नर से या बंगाल प्रेसिडेंसी से कुछ पूछने की जरूरत नहीं है। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट। अच्छा, चौथा स्टेटमेंट एक और है, the offices of the governor general and commander in chief were to be united in the same person. Governor general और कमांडर इन चीफ एक ही व्यक्ति, जो गवर्नर जनरल था उसी को कमांडर इन चीफ बना दिया गया। तो अब आपको बताना है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है करेक्ट है। 1 2 and 4, B 2 and 3 only, C 1 3 and 4 only and D is 1 2 3 and 4। कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? मैंने आपको बार बार बताया पेपर में इस चीज के ऊपर बहुत ज्यादा ध्यान रखना है, करेक्ट इनकरेक्ट के ऊपर। आंसर यहाँ पर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए 1 2 एंड 4। तो तीन स्टेटमेंट सही हैं, सिर्फ थर्ड स्टेटमेंट जो है वो गलत है। मैंने आपको बताया ऑलरेडी, अगर पिछली आपने पीछे बिल्कुल ध्यान से सुन रहे थे तो थर्ड ऑप्शन आप बहुत इजीली एलिमिनेट कर देते और बी सी और डी तो वैसे ही उड़ जाता, क्योंकि थर्ड में लिखा है कि प्रेसिडेंसी ऑफ मद्रास और बॉम्बे को कुछ भी पूछना ही नहीं है बंगाल से, वो बिल्कुल इंडिपेंडेंट है, किसी के साथ लड़ाई में जाना है या किसी के साथ समझौता करना है। 1773 में सेंट्रलाइजेशन शुरू हो गई, मैंने आपको बताया जो गवर्नर ऑफ बॉम्बे है और गवर्नर ऑफ मद्रास है वो सबॉर्डिनेट हो गए गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के। तो कहाँ उनको इतनी फ्रीडम मिलेगी कि वो किसी के साथ जंग पर जा सकें या किसी के साथ समझौता कर सकें अपनी मर्जी से। तो थर्ड स्टेटमेंट जायज सी बात है, अगर पिछला क्वेश्चन ध्यान से सुना होगा तो थर्ड स्टेटमेंट ऑटोमेटिकली आप एलिमिनेट कर देते, ऑप्शन बचता ही है। चलिए फीचर्स देख लेते हैं पिट्स इंडिया एक्ट के 1784 के, तो और क्लियर हो जाएगा आपको। तो Pitt's India act of 1784 की अगर मैं बात करूं तो कंपनी के कॉमर्शियल और पॉलिटिकल फंक्शंस जो हैं उनको कंप्लीटली डिस्टिंग्विश कर दिया गया, ठीक है। जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स था, जिसके बारे में अभी हमने 1773 में भी देखा, जैसे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स वैसे ही कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स। तो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स को कहा कि भाई तुम कॉमर्शियल अफेयर देखोगे, जो भी धंधे की बातें हैं वो सारी तुम देखोगे। एक नई बॉडी बनाई गई और वो बॉडी थी बोर्ड ऑफ कंट्रोल, ठीक है। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स के अलावा एक नई बॉडी बनाई गई जिसका नाम था बोर्ड ऑफ कंट्रोल। ये जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल है ये पॉलिटिकल अफेयर्स को मैनेज करेगा, ठीक है। यानी कि अब दो बॉडीज होगी, पहले कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स ही देखते थे, चाहे वो कमर्शियल अफेयर्स हैं चाहे वो पॉलिटिकल अफेयर्स हैं। 1784 से पहले दोनों कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स देखते थे। अब दो बॉडी बन गई, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर को कहा धंधा तुम देखो और बोर्ड ऑफ कंट्रोल को क्या कहा कि पॉलिटिकल अफेयर्स जो भी राजनीतिक फैसले हैं वो तुम देखो, ठीक है। तो एक तरह से डबल गवर्नमेंट हो गई, डबल गवर्नमेंट हो गई ना, एक बॉडी एक एरिया देख रही है, एक बॉडी दूसरा एरिया देख रही है, ओके। उसके अलावा जो ये नई बॉडी थी बोर्ड ऑफ कंट्रोल, इसको क्या पावर दी गई, इसको ये पावर दी गई कि ये जितने भी सिविल और मिलिट्री ऑपरेशंस हैं या जो रेवेन्यू है British पोजेशंस का इंडिया में, उसको सुपरवाइज कर सके, उसको डायरेक्ट कर सके, ठीक है। तो सिविल और मिलिट्री जो गवर्नमेंट वाले रिलेटेड मैटर्स हैं वो सारे के सारे बोर्ड ऑफ कंट्रोल को दे दिए गए।
अब ये एक्ट जो था 1784 का, ये दो कारणों की वजह से इंपॉर्टेंट हो गया। पहला, पहली बार British सरकार ने यह कहा कि कंपनी की जितनी भी टेरिटरी है, कंपनी की जितनी भी जमीन है हिंदुस्तान में, जितना भी कंपनी ने कैप्चर किया है हिंदुस्तान में, वो British पोजेशन इन इंडिया कहा जाएगा। British पोजेशन इन इंडिया की कंपनी जो है वो अंग्रेज सरकार, अंग्रेज ब्रिटेन के लोगों के बिहाफ पे जो है उस टेरिटरी को पोजेस करती है। ये पहली बार, ये डायरेक्ट स्टेटमेंट आ जाता है कि which of the following acts passed by the British government for the first time called the company's territories as British possessions in India. Direct statement आ जाता है, नीचे चार एक्ट के नाम दे देंगे, फैक्चुअल क्वेश्चन की बताओ कौन सा एक्ट है, या स्टेटमेंट बेस में भी आ सकता है, ठीक है ना। उसके अलावा British गवर्नमेंट जो है सुप्रीम कंट्रोल दे दिया गया था इसको कंपनी के अफेयर्स के ऊपर और एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर। बोर्ड ऑफ कंट्रोल बना दिया था, बोर्ड ऑफ कंट्रोल में वहां की पार्लियामेंट के लोग भी हुआ करते थे, ठीक है। तो एक तरह से ब्रिटेन की सरकार का कंट्रोल आ गया कंपनी के सारे जो एडमिनिस्ट्रेटिव अफेयर्स थे हिंदुस्तान में। ओके, चलिए now next question, third question. हमारा 1784 वाला एक्ट भी कंप्लीट हो गया, उसके सारे फीचर्स हमने देख लिए हैं, कोई क्वेश्चन आता है अब आपसे नहीं छूटेगा वो। अगला 1793, statement about the charter act of 1793 consider करना है आपने। पहला स्टेटमेंट कहता है कि a regular code of all regulations for the internal government of the British territory in Bengal was framed. A regular code of all regulations, ठीक है, जो सरकार चलाने के लिए जो कोड है, जो कानून है, जो रेगुलेशंस हैं, वो British जितनी भी टेरिटरी थी British की इंडिया में उसके लिए फ्रेम किया गया। दूसरा, the concept of civil laws was universally applied, civil law का जो कंसेप्ट है उसको यूनिवर्सली अप्लाई किया गया। Third, the Indians were given possessions where they could share the authority with the Europeans, positions sorry. तो इंडियंस को वो पोजीशन दी गई कि वहां जहां पर वो यूरोपियंस के साथ अथॉरिटी शेयर कर सकें, यानी कि ओपन कंपटीशन की यहाँ पर बात हो गई कि जो भी पोस्ट्स थी, एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट्स थी, वो इंडियंस के लिए भी ओपन कर दी गई। आपको बताना है स्टेटमेंट कौन सा करेक्ट है। 1 and 2, 2 and 3, 1 and 3 and D 1 2 and 3। अगर आपने थोड़ी सी भी polity पढ़ी है या थोड़ी सी भी हिस्ट्री पढ़ी है, अगर आपने मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री भी अच्छे से पढ़ी है, polity भी अच्छे से पढ़ी है, तब भी आप इसका आंसर बहुत ईजीली कर सकते हो, क्योंकि एलिमिनेशन बहुत ईजीली होता है इसमें, ठीक है। तो आंसर यहाँ पर क्या होगा, ऑप्शन ए। देखो थर्ड स्टेटमेंट जो है वो गलत है, इंडियंस के लिए अभी पोजीशंस ओपन नहीं की गई थी, इंडियंस के लिए पोजीशन अभी ओपन नहीं की गई। 1833 में पहली बार ट्राई किया गया था और उस टाइम पर भी उसको फिर वापस लेना पड़ा फैसला। अभी हम देखेंगे जब 1833 का एक्ट देखेंगे, ठीक है। तो थर्ड स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है। और अगर मेरे को इतना समझ आ गया कि हाँ यार इंडियंस के लिए अभी पोजीशन ओपन नहीं की गई थी अथॉरिटी वाली, तो मैं ऑटोमेटिकली तीन ऑप्शन एलिमिनेट कर देता हूँ इसके, बी, सी और डी।
मेरे पास बचता ही है। तो अगर पहले दो स्टेटमेंट्स में मेरे को नहीं भी इतना आता तब भी मैं इसका इजीली आंसर ए कर सकता हूँ, ठीक है। तो इंटरनल गवर्नमेंट के लिए रेगुलर कोड जो है वो रेगुलेशंस बनाए, फ्रेम करने शुरू किए गए, ठीक है। और जो कंसेप्ट ऑफ सिविल लॉ है जो यूनिवर्सली जिसको अप्लाई किया जा सके, पहले क्या होता था, पहले कानून, अ, रिलीजन के हिसाब से होते थे ना सबके, ठीक है, जो, जो किंग का रिलीजन होता था उसी के हिसाब से रूल्स बनते थे। तो अब सिविल लॉ की फाउंडेशन यहाँ पर करनी, करी शुरू की शुरू जाने लगी और जो सिविल लॉ सबके लिए बराबर रहेगा, यूनिवर्सल एप्लीकेशन जिसका होगा, ठीक है। तो फीचर्स देख लेते हैं चार्टर एक्ट ऑफ 1793 के। सबसे पहले जो गवर्नर जनरल था बंगाल का, उसको और ज़्यादा पावर दे दिए गए, गवर्नमेंट के ऊपर और ज़्यादा कंट्रोल दे दिया गया, और जो बॉम्बे और मद्रास की प्रेसिडेंसीज थी उनको और ज़्यादा सबॉर्डिनेट कर दिया गया। ये चलता रहेगा प्रोसेस। 1833 में आप देखोगे अल्टीमेटली कंप्लीट सेंट्रलाइजेशन हो जाएगा। जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बनेगा वो स-, जो है राजा होगा एक तरह से हिंदुस्तान का, ठीक है। और ये governor of Bombay, governor of Madras, इनके पास कोई पावर नहीं रहेगी, ठीक है, खास, ठीक है ना। तो ये सेंट्रलाइजेशन चलता रहेगा 1833 तक, जब तक वो पीक पर पहुंच जाएगा, ओके। जो मोनोपोली थी, देखो कंपनी के पास मोनोपोली थी हिंदुस्तान में ट्रेड करने के लिए, तो वो मोनोपोली को 20 साल के लिए और एक्सटेंड कर दिया गया, यानी कि 1813 तक कंपनी के पास ही मोनोपोली रहेगी हिंदुस्तान में ट्रेड करने के लिए, ईस्ट इंडिया कंपनी, और कोई कंपनी ब्रिटेन से नहीं आकर ट्रेड करेगी इंडिया में, ठीक है। It provided that the commander in chief was not to be a member of the governor general's council. तो इसने क्या कहा कि जो गवर्नर जनरल का जो काउंसिल है उसका मेंबर नहीं होगा कमांडर इन चीफ, अगर गवर्नर जनरल अपॉइंट करता है तो ही वो उसका मेंबर बनेगा, ठीक है ना, तो ही वो उसका मेंबर बनेगा। ये आ, आ, मैंने सेकंड क्वेश्चन में ये वाला स्टेटमेंट डाल दिया था, जबकि ये 1793 का फीचर है, ठीक है जी। उसके बाद it laid down that the members of the board of control and their staff were henceforth to be paid out of the Indian revenues. तो जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल जो 1784 pitts india act 1784 में बोर्ड ऑफ कंट्रोल बनाया गया, इस एक्ट ने क्या बोला कि जो भी ये बोर्ड ऑफ कंट्रोल के मेंबर हैं या जो भी ये बोर्ड ऑफ कंट्रोल के स्टाफ हैं, इनकी जो तनख्वाह है, इनका जो खर्चा है, वो सारे का सारा हिंदुस्तान में से जो रेवेन्यू कलेक्ट कर रही है कंपनी उसमें से पे करना पड़ेगा। तो यहां से अब ड्रेन ऑफ वेल्थ भी होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। धीरे धीरे आप देखोगे सारी तनख्वाहें ये कहेंगे कि हिंदुस्तान के रेवेन्यू से ही पे करो, ठीक है ना। चलिए, all right, okay, a regular code of all regulations, जो रेगुलर कोड बनाया जिससे सरकार चले, जो एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसीजर है वो बनाया जाने लगा, ठीक है जी। उसके अलावा the act of 1793 laid the foundation of government by written laws, लिखे हुए कानून और रेगुलेशन जो है पहली बार सरकारें अब उससे चलना शुरू करेंगी, ये सिस्टम शुरू होने लगा। इससे पहले तो जो राजा आता था वो अपने कानून बना देता था, वो सिस्टम रहता था, पर अब रिटन लॉज आ जाएंगे, ठीक है। तो ये सारी के सारी स्टेटमेंट्स इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, क्वेश्चन में डायरेक्टली पूछी जाती हैं। चलिए, फोर्थ क्वेश्चन, 1813 के चार्टर एक्ट के ऊपर क्वेश्चन है, स्टेटमेंट्स गिवन है आपको। पहली statement, the company was to have only the political functions. Company के पास सिर्फ पॉलिटिकल फंक्शंस रह जाएंगे इस एक्ट के बाद। ऑप्शन टू क्या, स्टेटमेंट टू कहता है the Indian trade was thrown open to all British merchants. British, सारे ब्रिटिशर्स, जितनी भी British कंपनी है सबको कह दिया कि आप जाकर हिंदुस्तान में अब ट्रेड कर सकते हो। ऑप्शन थ्री कहता है the company was allowed to have territorial possession for another twenty years. Company को और बीस साल के लिए टेरिटोरियल पोजेशंस जो हैं वो दे दिए गए। कौन सा स्टेटमेंट इनमें से करेक्ट है? One and two, two and three, one and three, one two and three. Statements को बहुत ध्यान से पढ़ना है, उस वीडियो को पॉज करना और फिर खुद से आंसर करने के बाद ही आगे सोल्यूशन देखना है, ठीक है। तो आंसर इसमें क्या होगा? आंसर होगा इसमें option B, two and three only, ठीक है, टू एंड थ्री ओनली। पहला स्टेटमेंट गलत है, अभी ऐसा नहीं होगा, ये अगले एक्ट में होगा बीस साल बाद, अठारह सौ तैंतीस वाले एक्ट में होगा, जब कंपनी के पास सिर्फ पॉलिटिकल फंक्शन रह जाएंगे। अभी भी कंपनी के पास कमर्शियल फंक्शंस थे, ठीक है, अभी भी कंपनी के पास कई एरियाज में मोनोपोली थी, ठीक है। जैसे देखो इंडियन ट्रेड तो ओपन कर दिया गया कि कोई भी कंपनी, अ, ब्रिटेन से आकर के हिंदुस्तान में ट्रेड कर सकता है, लेकिन ट्रेड विद चाइना, चाइना के साथ व्यापार, इसमें अभी भी कंपनी के पास मोनोपोली थी। चाइना के साथ व्यापार सिर्फ ईस्ट इंडिया कंपनी कर सकती थी। और टी ट्रेड, चाय का ट्रेड, चाय का व्यापार, ये भी अभी सिर्फ कंपनी कर सकती थी, ठीक है। उसके अलावा इंडिया के दरवाजे बाकी के यूरोपियंस के लिए, बाकी के, अ, ब्रिटिशर्स के लिए जो है ओपन कर दिए गए थे कि कोई भी जाकर के ट्रेड कर सकता है, सिर्फ इन दो एरियाज में अभी मोनोपोली रखी गई। तो कमर्शियल फंक्शंस अभी भी कंपनी के पास थे। तो अगर ये स्टेटमेंट आपको पता है कि ये स्टेटमेंट गलत है तो ऑटोमेटिकली वंस अगेन आपके तीन ऑप्शन एलिमिनेट हो जाते हैं और two and three would have been the correct answer. Okay, चलिए तो फीचर्स देख लेते हैं इस एक्ट के एक बार फटाफट से। ट्रेड मोनोपोली कंपनी की एबॉलिश हो गई, मोनोपोली एबॉलिश हो गई, यानी कि ब्रिटिशर्स को अब ट्रेड करना अलाउड होगा इंडिया में, लेकिन दो चीजों में मोनोपोली अभी भी रहेगी, एक चाय का व्यापार और दूसरा चीन के साथ व्यापार, ठीक है जी। उसके अलावा it asserted the sovereignty of British crown over the company's territories on India, ये हर एक्ट में होएगा, ठीक है, जब तक कंपनी को बिल्कुल खत्म नहीं कर देते 1858 में, ये हर एक्ट में देखने को मिलेगा कि सॉवरेनिटी British क्राउन की जो है असर्ट की, सॉवरेनिटी असर्ट की, क्योंकि हर बार जो कानून आता था वो कंपनी को और ज्यादा कमजोर और ब्रिटेन की सरकार को और ज्यादा मजबूत जो है वो इंडिया में कर देता था, ठीक है। उसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट इस charter act of 1813 का क्या था कि इसने जो ये क्रिश्चियन मिशनरीज थी इनको अलाउ कर दिया कि वो हिंदुस्तान में आए और क्रिश्चियन प्रीचिंग्स जो है वो दे सकें। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था ये, ठीक है। It provided for the spread of western education. इसने बोला कि जो भी British, अ, टेरिटरीज में जो इनहेबिटेंट्स हैं उसमें आप वेस्टर्न एजुकेशन स्प्रेड कीजिए, और इसके लिए सालाना एक लाख रुपए खर्च करने का कंपनी को आदेश दिया गया कि आपको हर साल एक लाख रुपया जो है वो वेस्टर्न एजुकेशन के प्रमोशन के लिए, यहाँ के लोगों को एजुकेट करने के लिए आपने स्पेंड करना है। उसके अलावा जो लोकल सरकारें थी, ठीक है, राज्यों की या जो प्रोविंसेस थी, उन सरकारों को भी ये बोल दिया गया कि आप जो है टैक्सेस लगा सकते हो लोगों के ऊपर, किसी चीज़ के ऊपर अगर आपको टैक्स लगाना है तो आप लगा सकते हो, और अगर कोई टैक्स नहीं पे कर रहा तो आप उसको पनिश भी कर सकते हैं।